दोस्तों स्वागत है आपका Bihar news में। दोस्तों मैं हूं FIRDOSH GANI और आप देख रहे हैं KDB live. दोस्तों आज हो चुका है बुधवार 28 October 2020। तो आज की bihar ki Top news लेकर आए हैं आपके लिए। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को Like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का न्यूज़। दोस्तों आज बिहार विधानसभा चुनाव के प्रथम चरण के तहत मतदान होना है। जी हां, उनके लिए प्रचार थम चुका है। कुल मिलाकर एक हजार छियासठ उम्मीदवार चुनाव के पहले चरण में अपना भाग्य आजमा रहे हैं, जिनमें से 114 महिलाएं हैं। प्रथम चरण के तहत इकहत्तर विधानसभा क्षेत्र में 28 October को मतदान होगा, यानी कि आज मतदान होगा। प्रथम चरण में कुल इकतीस हजार तीन सौ इकहत्तर मतदान केंद्र बनाए गए हैं। सभी मतदान केंद्रों पर अर्धसैनिक बल तैनात किए गए हैं। हालांकि अब दूसरे चरण की सीटों के लिए सियासी जोर शोर तेज हो गया है और प्रचार भी जारी है। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर छोटे मोटे दल भी जी जान लगा रहे हैं। जी हां, यहां प्रचार कर रहे एआईएमआईएम के नेता असदुद्दीन ओवैसी ने महागठबंधन और एनडीए को निशाना साधते हुए आड़े हाथों में लिया है। जी हां, ओवैसी ने कांग्रेस और राजद पर हमला बोलते हुए कहा है कि अल्पसंख्यक किसी के गुलाम नहीं है, इसलिए उनके वोट को कोई अपना जागीर नहीं समझे। ओवैसी ने कहा कि 2019 के लोकसभा चुनाव में महागठबंधन की हार अपने कर्मों की वजह से हुई थी। असदुद्दीन ओवैसी ने महागठबंधन पर आरोप लगाते हुए कहा कि यह उनके मानसिक दिवालियापन का परिचय है, क्योंकि जब संसदीय चुनाव में असदुद्दीन ओवैसी अपने उम्मीदवार नहीं खड़े किए थे तो फिर उनकी हार कैसे और क्यों हुई। कोरोना काल में ट्रेन से यात्रा करने वाले सावधान हो जाएं। जी हां, भारतीय रेलवे ने एक अभियान शुरू किया है जिसके तहत सफर के दौरान कोरोना संक्रमण वालों को 5 साल तक के लिए जेल की सजा हो सकती है। जी हां, यदि यात्री ट्रेन में यात्रा करने के दौरान मास्क न पहने, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करें, कोरोना संक्रमण में यात्रा करें, सार्वजनिक क्षेत्र में थूकने, गंदगी फैलाने पर सजा होगी। जहां इसके साथ ही सजा का प्रावधान है। जहां कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए रेलवे पहले ही सिर्फ रिजर्वेशन ट्रेन चला रहा है। जहां साथ ही ट्रेन में पूरी तरीके से हेल्थ प्रोटोकॉल का पालन किया जा रहा है। स्टेशन पर भी सिर्फ उन्हीं यात्रियों को आने की अनुमति है जिनके पास कंफर्म टिकट है। देश विदेश में कहर बरपा रहा कोरोना संक्रमण अब और घातक हो सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि उसके अब मानव शरीर में प्रवेश का नया रास्ता खोज लिया है। जहां वैज्ञानिकों ने अपने शोध में पाया है कि कोरोना अब एक प्रोटीन की मदद से शरीर में प्रवेश कर रहा है, यानी कि शरीर के अंदर जा रहा है। जहां ये खास प्रोटीन उसके लिए कोरोना को रास्ता प्रदान करता है। ये शोध साइंस जर्नल में प्रकाशित हुआ है। शोध में वैज्ञानिक ने बताया कि कोरोना के बाहरी हिस्से में नुकीला या फिर स्पाइस रूप होता है। उनकी बाहरी सतह पर एक खास प्रोटीन होता है जो इंसान के शरीर में मौजूद कोशिकाओं के प्रोटीन ए सी ई टू में जुड़ जाती है। इसी तरीके से उस इंसानी कोशिकाओं के अंदर घुसकर संख्या बढ़ाता है। धीरे धीरे ये जानलेवा कोरोना इसके बाद पूरे शरीर पर कब्जा कर लेता है।
भाजपा सांसद रवि किशन ने एक चुनावी सभा में कहा है कि 15 साल के पहले का बिहार और 15 साल बाद की सरकार में फर्क कर लीजिए। आज जो तेजस्वी यादव के सभा में आने वाली भीड़ है वो हुड़दंग मचाने वाली भीड़ है। अगर वे बिहार में सरकार बनाएंगे तो प्रदेश में हुड़दंग होगा। इसलिए आपको तय करना है कि हुड़दंग वाला बिहार चाहिए या फिर नरेंद्र मोदी और नीतीश कुमार वाला विकास वाला बिहार चाहिए। बिहार विधानसभा चुनाव के पहले चरण का मतदान आज यानी कि 28 अक्टूबर को समाप्त होने वाली है। जी हां, उससे पहले चुनावी जंग में आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला चरम पर पहुंच गया है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बीते दिन अपनी एक चुनावी सभा में लालू प्रसाद यादव के परिवार पर तीखा हमला बोला। जी हां, नीतीश कुमार ने कहा है कि बेटे की चाह में 9 बच्चे पैदा कर लिए। इस पर तेजस्वी यादव ने नीतीश कुमार के आरोप का जवाब दिया है। तेजस्वी यादव ने कहा है कि अपने दिए गए बयान में नीतीश कुमार को जवाब देते हुए कहा है कि नीतीश जी दरअसल हमारे बहाने सीधे पीएम मोदी पर ही निशाना साध रहे हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी 6-7 भाई बहन हैं। जी हाँ, तेजस्वी यादव ने कहा है कि हमने पहले भी कहा है कि नीतीश कुमार जी थक चुके हैं, वे हमें कितना भी गाली दे दें लेकिन वे बेरोजगारी और गरीबों पर बात नहीं करना चाहते हैं। अगर ऐसी बोली वो बोलते हैं तो फिर महिलाओं की मर्यादाओं को ठेस पहुंचा रहे हैं। लोजपा के अध्यक्ष चिराग पासवान ने आज दावा किया है कि बिहार में इस बार भारतीय जनता पार्टी और लोजपा की सरकार बनेगी तथा सात निश्चय योजना में हुए भ्रष्टाचार की जांच करवाकर दोषियों को सजा दी जाएगी, चाहे वो मुख्यमंत्री ही क्यों ना हो। जी हां, लोजपा अध्यक्ष चिराग पासवान ने पार्टी प्रत्याशियों के पक्ष में चुनाव प्रचार के दौरान रवाना होने से पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि बिहार सरकार की महत्वाकांक्षी योजना सात निश्चय योजना के तहत पक्की गली नाली और हर घर नल का जल योजना में बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार हुआ है। जी हां, और इन दोषियों को सजा दिलाएंगे, चाहे वो मुख्यमंत्री ही क्यों ना हो। भारत में कोरोना पर अच्छी खबर सामने आ रही है। जी हां, देश में कोरोना के मामले में लगातार गिरावट जारी है। देश में बीते 24 घंटे में छत्तीस हजार चार सौ उनसत्तर नए मामले सामने हैं, जो कि बहुत कम है। इसके साथ ही भारत में कोरोना से संक्रमित होने वालों का आंकड़ा उनासी लाख के पार पहुंच गया है। जी हां, देश में अब कोरोना के मामले उनासी लाख छियालीस हजार चार सौ उनतीस हो गई है। देश में इतना कम मामला 4 महीने में पहली बार सामने आया है। इससे पहले इतने कम मामले 18 जुलाई को सामने आए थे। उस समय देश में चौंतीस हजार आठ सौ चौरासी नए मामले सामने आए थे। जहां इसके बाद से प्रतिदिन आने वाले कोरोना के मामले बढ़ते चले गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर 3 जनसभाओं को संबोधित करेंगे। जी हां, ये जानकारी भाजपा महासचिव और बिहार के प्रभारी भूपेंद्र यादव ने दी है। जी हां, भूपेंद्र यादव ने ट्वीट करके बताया कि आज 28 अक्टूबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बिहार के दरभंगा, मुजफ्फरपुर और पटना में जनसभाओं को संबोधित करेंगे। आपका स्वागत है प्रधानमंत्री जी। प्रधानमंत्री की पहली रैली दरभंगा के राज मैदान में सुबह 10 बजे होगी। इसके बाद वे मुजफ्फरपुर के मोतीपुर चीनी मिल स्थित पचरुखी मैदान में दूसरी जनसभा को संबोधित करेंगे। जहां दिन की आखिरी रैली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पटना हवाई अड्डे के निकट स्थित वेटरनरी कॉलेज कैंपस में होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की इस रैली का डिजिटल माध्यम से सीधा प्रसारण पटना के लगभग 300 मैदानों में किया जाएगा। जी हां, बिहार में दूसरे चरण के चुनाव के तहत पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सिवान, सारण, मुजफ्फरपुर, सीतामढ़ी, शिवहर, मधुबनी, दरभंगा, समस्तीपुर, वैशाली, बेगूसराय, खगड़िया, भागलपुर, नालंदा और पटना जिलों की चौरानबे सीटों पर आगामी तीन नवंबर को मतदान होगा। दोस्तों, कोरोना काल में आप लोगों ने गो कोरोना गो का नारा तो सुना ही होगा। जी हाँ, गो कोरोना गो का नारा देने वालों को कोरोना हो गया है। जी हाँ, केंद्रीय मंत्री और महाराष्ट्र में रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष रामदास अठावले का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव पाया गया है। रामदास अठावले अपनी पत्नी के साथ एक मुंबई के अस्पताल में एडमिट हो गए हैं, जहां उनका इलाज जारी है। रामदास अठावले ने मराठी में ट्वीट करके अपने कोरोना पॉजिटिव होने की जानकारी दी है। अठावले ने कहा है कि मेरा कोरोना टेस्ट पॉजिटिव पाया गया है, एहतियात के तौर पर अस्पताल में भर्ती होकर डॉक्टरों की सलाह का पालन करूंगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार देश में फैल रहे कोरोना से प्रभावित लोगों को आर्थिक राहत पैकेज का ऐलान कर रही है। इस दौरान प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत मार्च तक राशन और कैश देने की योजना की घोषणा की जा सकती है। जी हाँ, मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक केंद्र सरकार प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत देश की गरीब जनता को फ्री में राशन और कैश देने की योजना को आगे बढ़ाने की घोषणा कर सकती है। ये राशन और कैश देश की गरीब जनता के लिए होंगी। जी हाँ, आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के शुरुआत में मार्च 2020 में कोरोना काल के दौरान की थी। जी हाँ, जिसमें देश के लोगों को राशन की दुकान पर मिलने वाले गेहूं चावल को पहले तीन महीने जून तक, फिर इस स्कीम को सरकार ने नवंबर तक के लिए बढ़ा दिया है। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर नेताओं ने रैलियां और जनसभाओं का सिलसिला लगातार और तेज कर दी है। जी हां, नेता प्रतिपक्ष और महागठबंधन के सीएम कैंडिडेट तेजस्वी यादव भी कई विधानसभा चुनाव में रैलियों को संबोधित कर रहे हैं। अपनी जनसभा में तेजस्वी यादव ने ऐलान किया है कि जब उनकी सरकार आएगी तो वे बिजली का बिल आधा करेंगे और किसानों का कर्ज भी माफ कर देंगे। हालांकि इसके पहले तेजस्वी यादव अपनी पहली कैबिनेट में दस लाख नौकरी देने का वादा भी कर चुके हैं। पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने बिहार के लोगों को संबोधित किया। जी हां, उन्होंने कहा कि दिल्ली और बिहार की सरकारें बंधक सरकारें थी। प्रदर्शन, तालाबंदी, व्यापार बंद करना, मंदी, कृषि खलिहान बंद करना, नौकरियां बंद करना। उन्होंने कहा कि सत्ता और अहंकार में डूबी बिहार की सरकार आज भटक गई है। उनके पास कोई अच्छा शब्द नहीं है जो कहे। यह कार्यकर्ता आज मजबूर हैं, आज के किसान व्यक्तित हैं, युवा निराश हैं, अर्थव्यवस्था कमजोर है और उनका जीवन भारी है। धरती पुत्र आज गंभीर संकट में हैं, दलित और महादलित मरम्मत के कगार पर हैं, समाज का पिछड़ा वर्ग भी इस दुर्दशा का शिकार है। जहां बिहार की जनता कैदियों की सरकार के खिलाफ अगली फसल बनाने के लिए तैयार हैं। साथ ही पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने कहा है कि अब ये एक बदलाव है, हाथ की गुणवत्ता, कौशल शक्ति और निर्माण शक्ति, लेकिन बेरोजगारी, अप्रवासी, मुद्रास्फीति और अकाल उनके पैरों पर आंसू और जलन लाते हैं। जो शब्द कहे नहीं जा सकते उन्हें आंसू में कहा जाना चाहिए। नीतियां और सरकारें भय, धमकी और अपराध के आधार पर नहीं बनाई जा सकती।
दोस्तों, आप भी कटिहार जिले की रहने वाली चांदनी के बारे में जानेंगे तो फिर गर्व करेंगे। जी हाँ, परदेसी दूल्हे को खदेड़ कर बाल विवाह का विरोध करने वाली चांदनी पर आज पूरे गांव और समाज को नाज है। आर्थिक तंगी के कारण चांदनी का बाल विवाह उसके निकट संबंधी की पहल पर कराया जा रहा था, लेकिन उसने इसका खुलकर विरोध किया और शादी करने से सीधा मना कर दिया। शुरुआत में परिवार का दबाव और शादी टूटने की बात कहकर उनके आवाज को दबाने का प्रयास किया गया, लेकिन चांदनी ने हार नहीं मानी, जो आप तस्वीर में देख सकते हैं। भूमिका बिहार संस्थान से सहयोग लेकर उसने शादी करने से मना कर दिया और बाल विवाह के दलदल से मुक्ति हो गई। दो भाई और चार बहनें की जिम्मेदारी के कारण चांदनी का बाल विवाह कराने की जिद थी, लेकिन बच गई। दोस्तों, इस साल दीपावली और छठ पूजा पर घर जाने वालों को रेलवे ने बड़ी खुशखबरी दी है। जी हाँ, अगर आप भी अपने घर जाने का प्लान बना रहे हैं तो फिर आपको ट्रेन में टिकट के लिए अब परेशान होने की ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ेगी। जी हाँ, इंडियन रेलवे ने इस साल छियालीस फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन चलाने का ऐलान कर दिया है। जी हाँ, ये सभी ट्रेन यूपी और बिहार के अलग अलग जिलों में जाएगी। आपको बता दें कि कोरोना काल में देश में सीमित संख्या में ट्रेन का संचालन किया जा रहा है। जी हाँ, ऐसे में त्योहारी सीजन में ट्रेनों की डिमांड को देखते हुए रेलवे ने अन्य स्पेशल ट्रेनों को चलाने का फैसला किया है। अगर आप भी यात्रा का योजना बना रहे हैं तो फिर आप इन ट्रेनों की लिस्ट चेक करके आज ही अपना टिकट बुक करा लें। साथ ही आपको ये भी बता दूं कि पहले रेलवे ने दुर्गा पूजा, दीपावली और छठ के मौके पर मांग को पूरा करने के लिए सौ से ज्यादा फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला किया था। भारतीय रेलवे के मुताबिक ये स्पेशल ट्रेन नवरात्रि के बीच 20 अक्टूबर से दीपावली और छठ के बाद 30 नवंबर तक चलाई जा रही है। देश में मार्च तक कोरोना के कम से कम तीन टीके उपलब्ध होंगे। जी हां, दुनिया भर में इस महामारी के खिलाफ 10 टीकों के ट्रायल से अच्छा संकेत मिल रहे हैं। अलग अलग देशों और दुनिया भर के एजेंसियों के संपर्क में मौजूद प्रधानमंत्री के टीके को लेकर टास्क फोर्स को उम्मीद है कि मार्च तक कम से कम तीन चार टीके भारत में उपलब्ध हो जाएंगे। जी हां, टास्क फोर्स के प्रमुख डॉक्टर वी के पॉल ने हाल ही में टीके की उपलब्धता का जायजा लिया। भारत में तीन टीके तीसरे दौर के ट्रायल से गुजर रहे हैं, जबकि विदेशों में दस टीकों का ट्रायल तीसरे दौर में है। जी हां, इसके अलावा चीन के पांच टीकों का बीस देशों में प्रशिक्षण चल रहा है और एक टीके के परिणाम उत्साहवर्धक है। जी हां, पिछले सप्ताह ही चीन का टीका लेने वाले संयुक्त अरब अमीरात के मंत्री के हालात में सुधार देखा जा रहा है। भारत बायोटेक आईसीएमआर का कोवैक्सीन दूसरा चरण और सीरम इंस्टीट्यूट एस्ट्राजेनेका का कोविशील्ड तीसरे चरण में है। जी हां, हैदराबाद की कंपनी बायोलॉजिकल में भी इस टीके का प्रशिक्षण कर रही है। रूस का स्पुतनिक वी टीका दूसरे से तीसरे चरण के ट्रायल में प्रवेश करने वाला है। जी हां, इस वक्त दुनिया भर में एक सौ चौवन टीके प्री क्लिनिकल ट्रायल के चरण में हैं, तो चौवालीस क्लिनिकल ट्रायल में हैं। जहां इनमें से दस का ट्रायल तीसरे चरण में पहुंच चुका है।
राजद के राज्यसभा सांसद और मुख्य प्रवक्ता मनोज झा ने कहा कि जदयू और भाजपा चुनावी हार से पूरी तरीके से बौखलाहट में आ गए हैं। उन्होंने कहा है कि एक सभा में नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव के उस बयान को जातिगत मोड़ देने की कोशिश हताश लोग कर रहे हैं, जो उन्होंने भ्रष्ट बाबू और साहिबाना मिजाज के अफसरों को लेकर दिया था। जी हाँ, मनोज झा ने कहा है कि तेजस्वी यादव अपनी हर सभा में भ्रष्ट बाबू, तुरंत और साहिबाना मिजाज के अफसरों पर कमेंट कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि नीतीश जी ने बिहार को चंद अफसरों के हाथों में सौंप दिया है जो जनता का शोषण कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि पहले चरण की इकहत्तर में से इकहत्तर प्रतिशत सीटें महागठबंधन जीतने जा रहा है। कल एआईएमआईएम के मुखिया असदुद्दीन ओवैसी ने शेरघाटी की चुनावी सभा में प्रत्याशी मसरूर आलम के पक्ष में चुनावी प्रचार करते हुए कहा कि बिहार में मैं वोट मांगने नहीं आया हूं, अपनी औकात बताने आया हूं, अब सबको नेता बनाने के लिए आया हूं। संविधान में दिए गए अधिकारियों के तहत वोट लेने सीखो और अपने मुकद्दर का फैसला खुद करो। रालोसपा प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा को अपना उम्मीदवार बताते हुए कहा कि छह पार्टियों का हमारा गठबंधन है, इसलिए सभी उम्मीदवार अपने ही हैं, उनको अपना वोट देकर अपनी ताकत का एहसास कराएं। असदुद्दीन ओवैसी ने राजद, भाजपा और जदयू पर हमला बोलते हुए सभा में कहा कि पंद्रह साल आप लोगों ने एक परिवार को दिया है और अगला पंद्रह साल नीतीश कुमार को दिया, सबने आप सबके साथ धोखा किया है। उन्होंने कहा कि उन सबसे आपको सवाल पूछना चाहिए कि उन्होंने आप सबके साथ धोखा क्यों किया। तेजस्वी यादव पर हमला बोलते हुए कहा कि सीएए एनआरसी की लड़ाई जब चलती रही थी तो फिर बिहार में युवराज घर में छुपे हुए थे, उनको शर्म आनी चाहिए जो आज हमारी वकालत करते हैं। लॉकडाउन पर ओवैसी ने कहा है कि प्रधानमंत्री ने युवाओं का रोजगार छीन लिया और अर्थव्यवस्था पटरी से उड़ गई, लोगों को काम नहीं मिल रहा है और उनको आधा पेट खाकर गुजर बसर करना पड़ रहा है। किशनगंज की चुनावी सभा को भी असदुद्दीन ओवैसी ने संबोधित किया, जहां उन्होंने कहा है कि कोरोना संक्रमण के कारण अभी सीएए का विरोध टला है, लेकिन जैसे ही हालात सामान्य होंगे फिर से प्रदर्शन शुरू हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि सीमांचल के लोगों को जब आरएसएस घुसपैठिया कह रहा था तब राजद और कांग्रेस दोनों ही चुप्पी साध रहे थे। जहां उन्होंने कहा कि भारत के मुसलमान बच्चे नहीं हैं कि संघ प्रमुख मोहन भागवत की बातों का यकीन करेंगे। सीएए संविधान के खिलाफ है और हम इसका विरोध करेंगे और फिर से धरना प्रदर्शन करेंगे। मुजफ्फरपुर के सकरा में एक चुनावी रैली के दौरान बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के हेलीकॉप्टर की तरफ से किसी व्यक्ति ने चप्पल फेंक दी। जी हां, हालांकि चप्पल हेलीकॉप्टर तक नहीं पहुंची। पुलिस उपाध्यक्ष मनोज पांडे ने बताया कि रैली के दौरान हेलीपैड पर खड़े मुख्यमंत्री के हेलीकॉप्टर की तरफ चप्पल फेंकी गई। उस समय मुख्यमंत्री मंच पर थे। उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री की रैली में व्यवधान पैदा करने के आरोप में तीन लोगों को हिरासत में लिया गया है। जी हां, चप्पल फेंकने की घटना के समय कुछ लोग नारेबाजी भी कर रहे थे। गौरतलब है कि सकरा की रैली से पहले भी मुख्यमंत्री को कुछ रैलियों में विरोध की स्थिति का सामना करना पड़ा है। कुछ स्थानों पर नीतीश कुमार ने शोर शराबा करने वालों पर नाराजगी भी जाहिर की है। जी हां, और उन पर राजनीतिक प्रतिद्वंदियों की सह पर काम करने का आरोप लगाया था तथा उन्होंने कहा है कि इससे उनको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है।
बिहार चुनाव का चाहे जो भी नतीजा है, इससे लालू परिवार में विरासत का विवाद खत्म ही होकर दिया गया है। जहां लालू प्रसाद के परिवार में विरासत का विवाद खत्म हो गया है और उत्तराधिकारी का मामला भी तय हो गया है। ये इस बार की चुनाव की खास बात है। जहां पिछले साल लोकसभा चुनाव तक ये विवाद चल रहा था। लालू प्रसाद ने भले तेजस्वी यादव को नीतीश कुमार के साथ बनी सरकार में उप मुख्यमंत्री बना दिया था और बाद में विपक्ष के नेता का पद भी दिया था, पर इससे उत्तराधिकार और विरासत का विवाद खत्म नहीं हुआ था। पिछले साल के लोकसभा चुनाव में लालू प्रसाद यादव की बड़ी बेटी मीसा भारती ने लड़कर पाटलिपुत्र सीट से टिकट ली थी। तेजस्वी यादव उनको लड़ने के लिए एकदम खिलाफ था, जहां उनका कहना था कि मीसा भारती राज्यसभा में हैं, इसलिए उनको चुनाव नहीं लड़ना चाहिए। गौरतलब है कि मीसा भारती 2014 में भी इसी सीट से चुनाव लड़कर हार चुकी थी और उसके बाद ही उनको राज्यसभा में भेजा गया था। तभी तेजस्वी यादव इस बार अपने एक करीबी विधायक को टिकट देना चाहते थे, पर मीसा भारती और तेजस्वी यादव के बड़े भाई तेज प्रताप यादव ने जोर जबरदस्त टिकट लिया। साथ ही तेजस्वी यादव की करीबी विधायक को अपमानित भी किया गया। जी हाँ, वो एक घटना से तेजस्वी यादव बैक फुट पर आ गए थे। उनके लिए अच्छा यह हुआ कि मीसा भारती इस बार पिछली बार से ज्यादा वोट से हारी। उसके बाद से मीसा भारती अलग थलग पड़ी है। जी हाँ, इस बार विधानसभा चुनाव में टिकट बंटवारे के समय लालू प्रसाद के एक पुराने सहायक ने मीसा भारती के जरिए कुछ लोगों को टिकट दिलाने का प्रयास किया, पर किसी की टिकट नहीं हुई। बिहार में चुनाव प्रचार जोर शोर से जारी है। राष्ट्रीय जनता दल के नेता तेजस्वी यादव एक दिन में दर्जन भर रैलियों को संबोधित कर रहे हैं। जी हां, तेजस्वी यादव ने रोहतास जिले के डेहरी विधानसभा में एक ऐसा बयान दिया जिसे लेकर राज्य की सियासत गर्मा गई है। उनके बयान को लेकर सत्ताधारी पार्टी जनता दल यूनाइटेड ने उन्हें घेरा है। जी हां, साथ ही उन पर ध्रुवीकरण करके वोट लेने का भी आरोप लगाया है। दरअसल डेहरी विधानसभा की सभा में तेजस्वी यादव ने कहा कि जब लालू यादव का राज था तब गरीबी सीना तान के बाबू साहेब के सामने चला करते थे। राज्य में जब हमारी सरकार आएगी तो हम सब लोगों को साथ लेकर चलेंगे। जो अपराध करेगा उसे सजा दी जाएगी, जो कर्मचारी काम करेगा उसे सम्मान दिया जाएगा। बिहार में कोरोना काल में हो रहे चुनाव में मतदान अधिक चुनौतीपूर्ण होगा। जी हां, वैसे तो हर चुनाव में अधिक से अधिक मतदाताओं को बूथ तक लाने और मतदान प्रतिशत बढ़ाने की बात होती है, लेकिन इस बार ये कार्य चुनौतीपूर्ण है। बिहार में अब तक हुए विधानसभा के 16 चुनाव में केवल तीन बार ही मतदान प्रतिशत 60 का आंकड़ा छू सका है। जी हां, पिछले चुनाव यानी कि वर्ष 2015 में छप्पन पॉइंट छियासठ फीसदी मतदाताओं ने अपना प्रतिनिधि चुनने में दिलचस्पी दिखाई थी, लेकिन इस बार इस आंकड़े को छूना या फिर मतदान प्रतिशत बढ़ाना आसान नहीं होगा। बिहार में हुए विधानसभा चुनाव पर नजर डालें तो मतदान प्रतिशत में उतार चढ़ाव होते रहा है। जी हां, वर्ष उन्नीस सौ बावन में हुए पहले चुनाव में उनचालीस पॉइंट इक्यावन फीसदी ही वोट पड़े थे। हालांकि ये वह दौर था जब लोग चुनाव के मायने बहुत नहीं समझते थे।
मुख्यमंत्री नीतीश कुमार विधानसभा चुनाव 2020 को लेकर लगातार चुनाव प्रचार कर रहे हैं, लेकिन पिछले चुनाव की तुलना में अगर इस बार की बात करें तो नीतीश कुमार को अपनी चुनावी सभा में काफी नाराज देखा जा रहा है। जहां पिछले दिनों में नीतीश कुमार की जहां जहां सभाएं हुई हैं उनमें से कुछ जगहों पर उन्हें भारी विरोध का सामना करना पड़ा है, जिसके कारण नीतीश कुमार अपना आपा खो बैठते हैं और रैली में शामिल होने आए लोगों पर उनका गुस्सा उतर जा रहा है। जहां कल नीतीश कुमार ने मुजफ्फरपुर के कांटी में एक चुनावी सभा की, जहां पर उन्हें स्थानीय युवकों की नाराजगी झेलनी पड़ी। नीतीश कुमार जैसे ही मंच पर आए तो कुछ लोगों ने नीतीश कुमार गो बैक के नारे लगाए और रोजगार का मुद्दा उठाने लगे। नीतीश कुमार एक तरफ अपना भाषण जारी रखे हुए थे और दूसरी तरफ युवकों का एक समूह नीतीश कुमार के खिलाफ नारेबाजी कर रहा था। नीतीश कुमार इस पर काफी नाराज हुए और चुनावी मंच से आरजेडी नेता तेजस्वी यादव पर इशारों इशारों में हमला किया और कहा कि कुछ लोगों को ना ज्ञान है ना अनुभव। नीतीश कुमार ने यह हमला तेजस्वी यादव के उसके वादे को लेकर था, जहां पर तेजस्वी यादव ने सरकार बनने के बाद 10 लाख नौकरी देने को लेकर वादा किया था, इसको लेकर यह हमला था। दोस्तों आज आप जानेंगे दुनिया के एक ऐसे मात्र व्यक्ति के बारे में जिसकी गर्दन की लंबाई पूरे दुनिया के लोगों से अलग है। जी हाँ, किसी भी की गर्दन इस पंद्रह साल के बच्चे की गर्दन की लंबाई का मुकाबला नहीं कर सकता है। जी हाँ, लेकिन ये वरदान नहीं बल्कि एक अभिशाप लगता है इस पंद्रह साल के छोटे बच्चे को। जी हाँ, क्योंकि इसकी वजह से वह हमेशा तकलीफ में रहता है। तो आइए जानते हैं इस बच्चे के बारे में कुछ बातें। आपको यह फोटो फोटोशॉप किए हुए ही लगेगी, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि ये फोटो असली है। पंद्रह साल का पू वेंगुई बीजिंग चीन में रहता है, यानी कि चीन के बीजिंग में रहता है, जिसे कॉन्ग्रेटियल अनोमेलीज बीमारी है। जी हाँ, इस बीमारी का नाम है कॉन्ग्रेटियल अनोमेलीज, जिस वजह से इनकी गर्दन में तीन हड्डियां ज्यादा है। एक आम इंसान में सात सर्विकल वर्टिब्रेट होती है, पर फू वेंगियों की इनकी संख्या ज्यादा है, इसलिए इनकी गर्दन बहुत लंबी लगती है और लंबी गर्दन की वजह से हमेशा दर्द में रहता है। यह अकेला ऐसा व्यक्ति है जो रीढ़ की हड्डी में दस वी लेकर पैदा हुआ। जी हाँ, आम मानव में शरीर सात वर्टिब्रल होती है। जी हाँ, इस खामी के चलते इनकी गर्दन जिराफ जैसी लंबी है। इनको गर्दन हिलाने, बैठने उठने में काफी परेशानी होने लगी है और इसलिए अब इनका इलाज चल रहा है। कृषि कानून की आड़ में मंडी के बाहर खरीदार सक्रिय हो गए हैं। जी हां, इसे गुड़ मंडी में आवक पिछले साल इन दिनों मुकाबले में आधी से भी कम रह गई है। जी हां, मंडी में जमा होने वाले शुल्क भी लगभग 60 प्रतिशत कम रह गया है। खरीदारों ने कोल्हू संचालकों से सीधे संपर्क करना शुरू कर दिया है, जिससे मंडी का हस्तक्षेप खत्म हो गया है। हर साल गुड़ खंडसारी की मंडियों का सीजन 15 सितंबर के बाद शुरू होता है, जहां इस बार कोल्हू जल्दी शुरू होने से मंडियों का सीजन 15 दिन पहले चालू हो गया है। गुड़ और शक्कर की आमद पर कृषि कानून का असर दिखाई देना शुरू हो गया है। जहां बाहरी खरीदारी मंडी से बाहर माल खरीदकर दूसरे प्रांतों को भेज रहे हैं। इससे बिहार मंडल की गुड़ मंडियां प्रभावित होनी शुरू हो गई है।
नए कृषि कानून को लेकर पंजाब समेत देश के कई राज्यों में विरोध प्रदर्शन हो रहा है। जी हां, विपक्षी पार्टी कांग्रेस समेत कई राजनीतिक दल इन कानून का विरोध कर रहे हैं। जी हां, कुछ किसान और राजनीतिक दल विरोध के पीछे तर्क दे रहे हैं कि फसलों के लिए एमएसपी की व्यवस्था खतरे में पड़ने वाली है। वहीं बीजेपी इसे किसानों के हित में बता रही है। नए कृषि कानूनों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन के बीच एमएसपी पर खरीफ फसलों की बम्पर खरीदारी की गई है। जहां खरीफ मार्केटिंग सीजन 2020-21 में एक सौ इक्यावन पॉइंट सत्रह लाख मीट्रिक टन की खरीदारी की जा चुकी है। नए कृषि कानूनों का सबसे ज्यादा विरोध करने वाले पंजाब में 25 अक्टूबर तक सौ पॉइंट नवासी लाख एमटी टन की धान खरीद की जा चुकी है। बीजेपी नेतृत्व बिहार में राज्य सरकार को लेकर बने सत्ता विरोधी को कम करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे का ज्यादा इस्तेमाल कर रही है। जी हां, गठबंधन में नीतीश कुमार के नेतृत्व में चुनाव लड़ने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के चेहरे को प्रमुखता दे रही है। चुनावी पोस्टर से लेकर रैलियों में मोदी और केंद्र सरकार की उपलब्धियां और योजनाओं पर ज्यादा जोर दिया जा रहा है। बिहार में चुनावी माहौल को देखते हुए बीजेपी बेहद सतर्क है। उसके केंद्रीय नेता आरजेडी और कांग्रेस पर तो हमलावर ही हैं। जी हां, साथ ही अपनी रणनीति पर भी तेजी से अमल कर रही है। सूत्रों के अनुसार पहले दौर के चुनाव प्रचार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ जिस तरीके से जनता का गुस्सा सामने आया है, वह बीजेपी को नागवार गुजर रही है। भारत के अरुणाचल प्रदेश से लेकर नेपाल और पाकिस्तान तक पूरे हिमालयन क्षेत्र में किसी भी समय एक के बाद एक आठ बार भीषण भूकंप आ सकते हैं। जी हां, भूकंप की तीव्रता इतनी अधिक होगी कि इससे भारी तबाही मचने का अंदेशा है। दावा किया जा रहा है कि इससे पहले कभी भी लोगों ने इतना खतरनाक भूकंप नहीं देखा होगा। जी हां, ये चेतावनी एक हालिया स्टडी के जरिए दी गई है, जिसमें जियोलॉजिकल, हिस्टोरिकल और फिजियोलॉजिकल डेटा की समीक्षा पर भूकंप को लेकर ताजा भविष्यवाणी की गई है, जिसमें विशेषज्ञों की तरफ से बताया गया है कि इसमें कोई हैरत की बात नहीं होगी। जी हां, अगर ये भीषण भूकंप हमारे जीवन काल में आ ही जाए। ताजा भविष्यवाणी में यह भी कहा गया है कि भविष्य में हिमालय क्षेत्र में आने वाले भूकंप की सीक्वेंस वैसी ही हो सकती है जैसे बीसवीं सदी में एलेयूटियन जोन में थी। जी हाँ, ये जोन अलास्का की खाड़ी से पूर्वी रूस के कमचटका तक फैला हुआ है। जी हाँ, स्टडी लिखने वाले स्टीवन जी के अनुसार भूकंप आने पर भारत के चंडीगढ़, देहरादून और नेपाल में काठमांडू जैसे बड़े शहरों पर इसका सीधा असर पड़ेगा। आने वाले भूकंप की तीव्रता इतनी अधिक होगी कि इनके झटके से दुनिया के सबसे बड़े शहरों में से एक भारत की राजधानी दिल्ली में भारी जान माल का नुकसान हो सकता है। आपको बता दूं कि दिल्ली की आबादी दो करोड़ से भी ज्यादा है। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर बिहार पहुंचे केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर ने दावा किया है कि एनडीए गठबंधन बिहार को आगे ले जाने का काम कर रही है। जी हां, इस दौरान उन्होंने बिहार में राजद नेता और महागठबंधन के मुख्यमंत्री पद के दावेदार तेजस्वी यादव पर ज्यादा से ज्यादा हमला किया। जी हां, उन्होंने कहा है कि जो अपने माँ बाप का नहीं हुआ वे राज्य की जनता का क्या होगा।
दोस्तों आज का न्यूज़ बस यहाँ तक। कैसा लगा जरूर अपना सुझाव दीजिएगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आप नए आए इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और साथ में वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो चलो दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।